तो hey guys, finally Filmora X launch हो चुका है। अगर आप अभी भी filmora का जो ओल्ड वर्जन है नाइन, नाइन पॉइंट फाइव इसे ही आप यूज़ कर रहे हैं तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहां पर जाकर आप Filmora X को ईजिली डाउनलोड कर सकते हैं। तो गाइस, अगर आपने पहले ही filmora 9, 9.5 को परचेज किया है तो सेम अकाउंट से आप Filmora X में लॉगिन कर सकते हो। आपको यहाँ पर एक्स्ट्रा चार्जेस देने की ज़रूरत नहीं है, आप सेम अकाउंट यहाँ पर Filmora X में लॉगिन कर सकते हैं। गाइस, अगर आपको पता नहीं है कि filmora क्या है और ये जो वीडियो है आप पहली बार देख रहे हैं तो देखिए गाइस, filmora एक वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर है और ज़्यादातर नए यूट्यूबर्स इसे ही प्रीफर करते हैं। क्यों? क्योंकि देखिए इसका जो यूज़र इंटरफेस है बहुत ही सिंपल है और बहुत ही पावरफुल। तो देखिए गाइस, लास्ट फोर ईयर से मैं भी filmora में ही वीडियो एडिटिंग कर रहा हूँ। लास्ट मेरे जितने भी वीडियो एडिट्स मैंने किए हैं वो filmora में ही किए हैं। अगर आप भी वीडियो एडिटिंग सीखना चाहते हैं, अगर आप एक नए यूट्यूबर हैं तो मैं हाईली प्रेफर करूँगा आप filmora को ही यूज़ कीजिएगा। तो चलिए गाइस, देखते हैं अभी Filmora X में नए वाला जो ऑप्शन है वो कौन से ऐड हो चुके हैं। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर इसका जो लेआउट है वो थोड़ा सा चेंज हो चुका है। अगर आप filmora 9, 9.5 यूज़ कर चुके हैं तो आपको थोड़ा सा डिफरेंस यहाँ पर पता चल जाएगा, बट ऑलमोस्ट ये जो लेआउट है वो सेम है। तो देखिए गाइस, आपको यहाँ पर एक Key Framing का ऑप्शन मिलता है, यानी कि आप अपने वीडियो क्लिप्स को अपने हिसाब से एडिट कर सकते हैं, आपको यहाँ पर टोटल कंट्रोल मिलता है। उसके बाद आप Audio Ducking कर सकते हैं, यानी कि ये जो ऑप्शन है मैं आपको आगे बताऊँगा, प्रैक्टिकली आपको लैपटॉप में करके दिखाऊंगा। उसके बाद आप Motion Tracking कर सकते हैं। अगर आपको पता नहीं है कि Motion Tracking क्या है तो देखिए गाइस, अगर मैं इस तरह से हाथ हिलाता हूँ ना तो इसे आप मोशन ट्रैक कर कर आप यहाँ पर चाहें तो टेक्स्ट ऐड कर सकते हैं या फिर आप इमेजेस भी ऐड कर सकते हैं इस तरह से। ओके, तो ये Motion Tracking है। और उसके बाद गाइस आप यहाँ पर अपना जो कीबोर्ड के शॉर्टकट्स है अपने हिसाब से आप सेट कर सकते हैं और Color Match का भी एक ऑप्शन यहाँ पर है। तो ये सारे जो ऑप्शन है मैं आपको आगे बताऊंगा। तो चलिए गाइस, चलते हैं हमारे लैपटॉप स्क्रीन के पास। तो देखिए गाइस, जैसे आप filmora 10 ओपन करेंगे आपको यहाँ पर थोड़ा सा जो स्लाइटली चेंजेस आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। अगर आप पहले से 9 यूज़ करते हैं तो आपको यहाँ पर थोड़ा सा चेंजेस देखने को मिल जाएगा। ओके, और चलिए मैं आपको दिखाता हूँ इसका जो वर्जन है वो कौन सा है। अगर आप हेल्प में जाएंगे और अबाउट में अगर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो वर्जन है वो 10 है। ओके, तो मैंने इसे अपडेट किया है। तो देखिए गाइस, अगर आप filmora 9, 9.5 यूज़ करते हैं, अगर आपको अपडेट करना है और आपको यहाँ पर कुछ इस तरह से दिखाई दे रहा है, your current version is the latest version, तो आपको सिंपली क्या करना है गाइस, मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ पर आप जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर आप डायरेक्टली filmora का जो वेबसाइट है वहाँ पर जाकर वहाँ से ईजिली filmora 10 को डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, तो डाउनलोड करने के बाद देखिए गाइस, आपको कुछ इस तरह से दिखाई देगा। यहाँ पर थोड़ा सा आपको स्लाइटली चेंजेस देखने को मिल जाएंगे। तो जैसे जैसे आप यूज़ करेंगे आपको थोड़ा सा जो चेंजेस है आपको यहाँ पर पता चल जाएगा। ओके, तो चलिए गाइस, मैं भी आपको बताता हूँ कि Audio Ducking का जो ऑप्शन है उसे कैसे यूज़ करना है। मान लीजिए गाइस आपके पास एक वीडियो क्लिप है, उसमें क्या है, स्टार्टिंग में थोड़ा सा वॉइस है। यहाँ पे देखिए ये जो ग्राफ है ना, ये एक्चुअली ऑडियो फाइल है। ओके, तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, यहाँ तक मेरा जो ऑडियो फाइल है यहाँ तक है और उसके बाद में कुछ भी नहीं है। यहाँ पर देखिए ग्राफ नहीं है। ओके, तो यहाँ पर मुझे थोड़ा सा म्यूज़िक ऐड करना है और उसका जो वॉल्यूम है थोड़ा सा ज़्यादा होना चाहिए। ओके, और यहाँ पर मेरी जो बातें हैं यानी कि यहाँ पे जो ग्राफ है यहाँ पर मुझे जो बैकग्राउंड का म्यूज़िक है वो कम होना चाहिए। ओके, तो ये एक्चुअली ये नया वाला ऑप्शन आ चुका है इसमें Audio Ducking का। इसमें क्या होता है, ऑटोमेटिकली ये अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेगा। ओके, तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि कैसे करना है। तो सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको थोड़ा सा यहाँ पर एक कट करना है। यहाँ पर आपको कर्सर रख कर यहाँ पर कंट्रोल बी करना है और उसके बाद आपको इसे यहाँ पर लेना है और इसे सेलेक्ट कर लीजिएगा और कंट्रोल बी। ओके, तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे तीन पार्ट हो चुके हैं, फर्स्ट पार्ट, सेकंड पार्ट और ये वाला जो है थर्ड पार्ट। यहाँ पर फर्स्ट पार्ट है और यहाँ पर ये जो बैकग्राउंड का म्यूज़िक है नीचे वाला, ये मुझे कम चाहिए, यानी कि सेवेंटी परसेंट तक मुझे कम चाहिए। ओके, तो इसके लिए आपको क्या करना है, सिंपली जो फर्स्ट पार्ट है इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है और जैसे आप डबल क्लिक करेंगे आप यहाँ पर देख सकते हैं ऑडियो का एक ऑप्शन है। ओके, इसमें आपको क्या करना है, थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर ये जो डकिंग का ऑप्शन है इसे आपको ऑन करना है। ओके, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे जो वॉल्यूम का जो ग्राफ है कम हो चुका है, यानी कि इसका जो वॉल्यूम है कम हो चुका है। अगर आपको चाहिए और कम करना है, ज़्यादा करना है, तो आप सिंपली यहाँ पर टाइप कीजिएगा। मैं अभी यहाँ पर सेवेंटी परसेंट और इसे टोटल कम कर रहा हूँ, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं और थोड़ा कम हो चुका है। ओके, तो इस तरह से डकिंग का जो ऑप्शन है काम करता है। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पर मैंने जो कट किया ना, यहाँ से क्या हो रहा है, ये जो म्यूज़िक है बैकग्राउंड का ज़्यादा हो रहा है। ओके, तो गाइस मान लीजिए आपको ये जो थर्ड पार्ट है वीडियो का, इसमें मेरा वॉइस है। ओके, आपको बैकग्राउंड म्यूज़िक कम चाहिए, तो आपको फिर से यहाँ पर डकिंग का ऑप्शन को एक्टिवेट करना है। उसके लिए आपको जस्ट डबल क्लिक करना है, आपको यहाँ पर टिक करना है डकिंग का जो ऑप्शन है ना, इसे टिक करना है और आपको कितना वॉल्यूम कम करना है यहाँ पर आपको टाइप करना है। सेवेंटी मैं कर रहा हूँ अभी फ़िलहाल। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये जो वॉल्यूम है कम हो चुका है। ओके, तो देखिए गाइस इस तरह से ये जो डकिंग का ऑप्शन है काम करता है। जहाँ पर आपकी बातें नहीं हैं, आपको थोड़ा सा म्यूज़िक ज़्यादा चाहिए, ऐसे सिचुएशन में आप इसे यूज़ कर सकते हैं और बैकग्राउंड म्यूज़िक अपने हिसाब से आप एडजस्ट कर सकते हैं। ओके
हे गाइस, तो ये थे filmora x के थोड़े से अपडेट्स जो कि filmora 9 9.5 में मिसिंग थे और ये जो ऑप्शंस ऐड होने के बाद filmora x बहुत ही पावरफुल हो चुका है और ये जो ऑप्शंस है बहुत ही पसंद आए मुझे। आपका ओपिनियन क्या है मुझे नीचे कमेंट कर कर ज़रूर बताना। गाइस, इस वीडियो में मैंने Motion Tracking, Key Framing और Color Match का जो ऑप्शन है इस वीडियो में मैंने कवर नहीं किया है। इसके रिगार्डिंग मैंने सेपरेट वीडियोस बनाई हुई हैं, अगर आपको देखना है तो उनका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, अगर आप चाहें तो एक बार जाकर उसे देख सकते हैं। तो गाइस उम्मीद करता हूँ आपको जो ये वीडियो है पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो एक लाइक कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आपने हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो अभी ज्वाइन कर लीजिए लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।